Hello students, welcome to CUET PG Adda 24/7 platform और मैं हूं स्वाति जो आपको पढ़ाती हैं CUET PG political science paper code HUQP 18। तो जैसे कि अभी तक आप सभी की तमाम क्वेरीज के ऊपर मैं अलग अलग तरीके के वीडियोस को लेकर आई हूँ। कट ऑफ पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है, टॉप यूनिवर्सिटीज़ पे वीडियो बनाया है, टॉप करियर अपॉर्चुनिटीज़ पे वीडियो बनाया है, पॉलिटिकल साइंस सिलेबस का एनालिसिस आप लोगों के साथ किया है और भी तमाम तरीके की बुक लिस्ट वगैरह ऑलरेडी चैनल पे मैंने अपलोड कर रखी हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि कौन से वो बेस्ट सोर्सेज हो सकते हैं जिनको मिला करके हम अपनी प्रिपरेशन को जो है बेहतर कर सकते हैं। तो अगर हम पेपर की बात करें तो लगभग आपके पास कितना समय बचा है अब, 4 to 5 months, है ना। अब 4 to 5 months में से शुरुआती 1 से 2 महीना हमारा बर्बाद हो जाता है ढूंढने में चीज़ों को कि कौन सी चीज़ कहाँ से पढ़ी जाए। ये समय केवल पढ़ने का नहीं है, कितना सारा समय आपका इसका ढूंढने में बर्बाद होगा। और ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ because I have qualified UGC NET political science multiple times. उससे पहले भी जब पीजी में मैंने एडमिशन लिया था तो मैंने भी एंट्रेंस के थ्रू लिया था। सो बेसिकली ये सभी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है किस तरीके से 1-1 2-2 3-3 महीना मैंने अपना जो है सोर्सेज को ढूंढने के अंदर बर्बाद कर दिया था। तो मैं नहीं चाहती कि मेरे पास गाइडेंस नहीं था लेकिन आप लोगों के पास मैं हूँ, तो वो सभी तमाम समस्याएं जो कि मैंने अपने प्रिपरेशन के समय झेली हैं, मैं नहीं चाहती कि जो भी मेरे स्टूडेंट्स हैं जो वो कभी भी इन परेशानियों को झेलें। तो आप सभी के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है CUET PG अड्डा चैनल। चलिए बात करते हैं सोर्सेस की कि कौन कौन से सोर्सेस हो सकते हैं। ठीक है, अगर हम सोर्सेस की बात करें तो आप सभी में से ऑलमोस्ट मुझे लगता है मेजॉरिटी ऑफ the students ने पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स एटलीस्ट कर रखा होगा यूजी के अंदर, है ना। तो सबसे पहले तो आपकी जो यूजी की बुक्स हैं वो आप लोगों को पढ़नी है। यूजी की बुक्स में अगर आप लोग ने पॉलिटिकल साइंस से किया है तो सबसे पहली जो कॉमन किताब आप सभी को पता होगी वो होगी ओपी गाबा, है ना। जो बच्चे किसी अदर बैकग्राउंड से आते हैं वो इन किताबों को जो है ऑनलाइन मंगा भी सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। ओपी गाबा की political theory unit wise book list भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, लेकिन यहाँ पे हम सभी बुक लिस्ट की बात नहीं करेंगे। यहाँ पे हम सभी सोर्सेज की बात करेंगे कि बुक्स के सिवा और कौन से सोर्सेज हो सकते हैं जिनसे हमें प्रिपेयर करने के अंदर हेल्प होगा। तो ओपी गाबा आप सभी ने पॉलिटिकल थ्योरी के लिए पढ़ा होगा। एक और किताब आप लोगों ने जो काफ़ी कॉमन पढ़ी होगी वो है आपकी JC Johri. So JC Johri is for comparative politics, है ना। और एक और जो कॉमन किताब काफ़ी ज़्यादा बच्चे तो नहीं पढ़ते हैं, लेकिन अगर आप CUET PG के पर्सपेक्टिव से देखो तो आईआर के अंदर वो आपको बेहतरीन तरीके से जो है मदद कर सकती है, वो है आपकी बैलिस एंड स्मिथ।
Bellis and Smith for international relations. इन सभी का स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा ताकि आप लोगों को बाद में आप इसको भूले ना, या तो कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। तो यूजी की कुछ कुछ कॉमन किताबें आप लोगों ने जो पढ़ी होंगी वो है OP Gaba for political theory, JC Johri for comparative politics, Bellis and Smith for international relations. So basically इसके अंदर जो पार्ट आपका कवर अप होगा वो है आपका आइडियोलॉजीज। आइडियोलॉजीज। बाकी की चीज़ें आपको फिर भी अदर सोर्सेज से ही करनी पड़ेंगी, जैसे कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं और इंटरनेशनल अग्रीमेंट्स हैं और भी तमाम तरीके की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, फॉरेन पॉलिसी एंड ऑल, वो सब कुछ आपको फिर भी अदर सोर्सेज से करना पड़ेगा। तो लगभग 10 से 11 चैप्टर बेलिस एंड स्मिथ के आपके आइडियोलॉजीज वाला पार्ट कवर अप कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो कॉमन सी किताबों का नाम है जो कि अक्सर पॉलिटिकल साइंस के बच्चों को पता होती है। अब हम कुछ और सोर्सेज की बात करते हैं कि इनके सिवा वो कौन से सोर्सेज और हो सकते हैं, ठीक है। अदर सोर्सेज की अगर हम बात करें तो होंगे आपका इग्नू के नोट्स। इग्नू के नोट्स, तो बेसिकली इग्नू के नोट्स जो है आपको कहाँ मिलेंगे? ई ज्ञान कोश पे मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे? ई ज्ञान कोश वेबसाइट पर, ठीक है। ई ज्ञान कोश इनके वेबसाइट है जहाँ पे आपको यूनिट वाइज अलग अलग सब्जेक्ट्स के जो है पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। तो बेसिकली ऑन एन एवरेज 15 से 20 पेजेस का एक एक पीडीएफ होता है, यूनिट वाइज जो होता है। उसमें आपको कंपैरेटिव पॉलिटिक्स सर्च करोगे तो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का अप्रोच, पॉलिटिकल कल्चर क्या होता है और पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन, पॉलिटिकल डेवलपमेंट, इस तरीके की चीज़ों के पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। वहीं पॉलिटिकल थ्योरी की बात करें तो लिबरलिज्म पे अलग पीडीएफ मिल जाएगा, रियलिज्म पे अलग पीडीएफ मिल जाएगा। लेकिन हाँ, मेहनत है, काफ़ी जगह ढूंढना पड़ेगा और ऐसा नहीं है कि पेपर उनको पढ़ने से हो जाएगा। हम केवल यहाँ पे सोर्सेस की बात कर रहे हैं कि किन बेहतरीन चीज़ों को हम लोग इकट्ठा करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो वहीं पे एक और वेबसाइट है गवर्नमेंट की, वो है ई पाठशाला। ई पाठशाला। अब ई पाठशाला का ही एक अलग जो है क्या बोल सकते हो आप, एक अलग इंटरफेस है जो कि पीजी के लिए अलग से बनाया गया है। तो उसका नाम क्या है? E PG Pathshala. E PG Pathshala. So basically e Gyankosh और ई पीजी पाठशाला के कंटेंट के अंदर क्या डिफरेंस है? तो कई बार जो डीयू के प्रोफेसर्स वगैरह होते हैं वो कुछ कुछ आर्टिकल्स लिखते हैं जिसको आप नोट्स की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। तो वो जो डीयू के नोट्स होते हैं डीयू के लोगों के साथ आपको ई पाठशाला पे मिल जाएंगे। ई पाठशाला की शायद से वो भी है, एप्लीकेशन भी है। जब मैं कॉलेज के अंदर थी उस समय पे मैं इसको इस्तेमाल किया करती थी। तो ऐसा नहीं कि ई पाठशाला पे आपको सब कुछ मिल जाएगा यूनिट वाइज, यूनिट वाइज चीज़ें आपको ई ज्ञान कोश पे मिलती हैं, लेकिन ई पीजी पाठशाला पे लगभग आपको कई सारे टॉपिक्स के दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा, प्रोफेसर्स के द्वारा जो तमाम तरीके के आर्टिकल्स लिखे जाते हैं वो आपको नोट्स के तरीके से हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगर हम और रिसोर्सेज की बात करें तो वो होंगे आपके यूजीसी नेट के प्रीवियस ईयर papers. तो basically UGC NET political science के पेपर्स भी एनटीए बनाता है, cuet pg को भी एनटीए बनाता है। तो कई बार जो है सेम तरीके के क्वेश्चन, सेम तरीके का पैटर्न जो है as it is copy paste किया जाता है cuet pg के अंदर, पेपर के लेवल को थोड़ा अच्छा बनाने के लिए, क्योंकि लगभग उन्हीं को भी वही थिंकर्स पढ़ने हैं, आपको भी वही थिंकर्स पढ़ने हैं। बस यूजीसी नेट में थोड़ा और इन डेप्थ में हो जाता है कि कुछ भी पूछना शुरू कर देते हैं। cuet pg में लगभग उसको डिफिकल्ट बनाने के लिए वो यूजीसी नेट को फॉलो करने की कोशिश करते हैं। अब बात करते हैं कुछ और सोर्सेज की, आप चाहिएगा तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं और सोर्सेज की। तो आप सभी को पता होगा कि cuet pg 2025 या फिर 2024 इन सबसे पहले जो है अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ अपना कंडक्ट करवाती थी, जैसे कि Delhi university entrance test, JNU entrance test, BHU entrance test, Hyderabad university का टेस्ट। तो ये सब पर्टिकुलर यूनिवर्सिटीज़ अपना अपना सब्जेक्ट टेस्ट करवाती थी। तो मेरे समय पे भी दिल्ली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस टेस्ट ही था जिससे मैंने पास करके एडमिशन लिया था। तो बेसिकली आप समझ रहे हो आपके किसी काम का नहीं है, लेकिन वो आपको एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो जो बच्चे ढूंढते रहते हैं मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट नहीं है, मॉक टेस्ट नहीं है, इन पुराने पेपर्स को उठा करके लगाइए, ठीक है। तो sorry, so basically DUET, Delhi university entrance test और जेएनयू का जो एग्ज़ाम हुआ करता था और बीएचयू का जो एग्ज़ाम हुआ करता था, ये सभी एग्जामिनेशन के जो क्वेश्चंस हैं वो आप सभी के लिए बेहतरीन तरीके का एक सोर्स प्रोवाइड कर सकते हैं। क्वेश्चन बैंक आप इनका कलेक्शन जो है बना सकते हैं, ठीक है। इसके सिवा अगर हम बात करें तो आप अपने यूजी के समय पे कई सारे नोट्स बनाते होंगे, और अगर आपको कोई दिक्कत समस्या आ रही है सिलेबस को देखने में तो साथ साथ आप cuet के साथ साथ यूजीसी नेट पॉलिटिकल साइंस के सिलेबस को साथ में लेके बैठ सकते हो। हालांकि पॉलिटिकल साइंस के अंदर फिर बहुत ही सारी चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन लगभग लगभग ऑलमोस्ट 80-90% सेम रहता है, ठीक है। चलिए, तो I hope आप लोगों को समझ में आए होंगे जितने भी सोर्सेज मैंने आप सभी को बताए हैं। थोड़ा थोड़ा हम जो है यूनिट वाइज किताबों के बारे में भी बात कर लेते हैं, बुक्स के बारे में, क्योंकि अगर हम सोर्स की बात कर ही रहे हैं तो कुछ जनरल बुक्स मैं आप सभी को फिर बता ही देती हूँ, ठीक है। अगर हम बात करें पॉलिटिकल थ्योरी की, तो आप उसके लिए वही सेम ओपी गाबा की बुक को प्रेफर कर सकते हो। अगर हम बात करें वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट की, तो उसके लिए भी ओपी गाबा होती है, लेकिन ओपी गाबा जो है एनफ नहीं होगी आपके लिए वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के लिए। तो आप उसमें से जो है सुब्रता मुखर्जी को जो है प्रेफर कर सकते हो। सुब्रता मुखर्जी और रामासामी की जो किताब आती है वो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट को लेकर के, है ना। सो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के साथ साथ जो हमारी इंडियन पॉलिटिकल थॉट है उसके लिए भी ओपी गाबा आती है, लेकिन साथ साथ आप हिमांशु रॉय को भी प्रेफर कर सकते हो, हिमांशु रॉय को प्रेफर कर सकते हो, ओपी गाबा को प्रेफर कर सकते हो, लेकिन इंडियन पॉलिटिकल थॉट के सभी थिंकर आपको एक जगह पे नहीं मिलते हैं। अगर हम बात करें पॉलिटी की, तो पॉलिटी के लिए तो आप सभी को पता है लक्ष्मीकांत, है ना, लक्ष्मीकांत। और अगर हम बात करें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, तो उसके लिए भी लक्ष्मीकांत की किताब आती है, लेकिन वो एक दूसरी वाली लक्ष्मीकांत है जिसके लगभग फर्स्ट से फिफ्थ चैप्टर, 5 चैप्टर आपको शुरुआती दौर के करने हैं, ठीक है। तो ये कुछ जनरल किताबों के नाम हैं। वैसे आपको पर्टिकुलर यूनिट वाइज सभी किताबों के नाम जानने हैं तो मेरी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल के ऊपर, आप उसको देख लीजिएगा बुक लिस्ट को, ठीक है। चलिए, तो I hope आप सभी को हेल्प हुआ होगा इससे, और बहुत जल्द मैं और भी नई नई चीज़ों के ऊपर वीडियो लेकर के आऊँगी। अगर आपको कोई और क्वेरी है, कुछ और पूछना है, किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, और आपको वीडियो कितनी हेल्पफुल लगी है उसका भी फीडबैक कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। So bye bye, take care. और अगर आप सभी नहीं चाहते कि हमें तमाम तरीके के सोर्सेज को ढूंढने में ज़ाया वक्त नहीं करना है, तो आप हमारी वेबसाइट से जाके डिफरेंट कोर्सेज़ के अंदर एनरोल कर सकते हैं। मेरे कोर्स का नाम नींव है, मैं आप लोगों को दिखा भी देती हूँ कि वेबसाइट पे कैसे जाना होता है। सो बेसिकली आप जाएंगे अड्डा की वेबसाइट पे। अड्डा की वेबसाइट पे जाने के बाद आप जाएंगे ऑल कोर्सेज़ के अंदर। ऑल कोर्सेज़ के अंदर UG and PG, CUET PG click करने के बाद आपको तमाम तरीके के कोर्सेज जो है यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। इन सभी कोर्सेज के अंदर आप लोग एनरोल कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट। इन सभी में एनरोल करने के लिए you can use my code Swati30। जैसे कि मेरा बैच है ये नींव, तो इसके अंदर मैं आपको पॉलिटिकल साइंस का सब कुछ करवाती हूँ, मतलब आपको 70 तक जगह जो है ढूंढने की ज़रूरत है ही नहीं, सब कुछ परोसा हुआ आपको मिलेगा, ठीक है। वो भी एकदम exam oriented based on the latest pattern. तो इन सभी कोर्सेज के अंदर एनरोल करने के लिए you can use my code You can use my code Swati30। तो Swati30 को इस्तेमाल करने से क्या होगा, आप लोगों को जिस भी समय पे आप इस वीडियो को देख रहे हो, किसी भी समय पे आप वीडियो देख रहे हो, अभी देख रहे हो, बाद में देख रहे हो, तो आपको जो है मैक्सिमम डिस्काउंट इस वाले कोड से अवेलेबल हो जाता है Swati30। जो भी उस समय का डिस्काउंट चल रहा होगा उससे ज़्यादा डिस्काउंट आपको इस वाले कोड पे अवेलेबल हो जाएगा। कोई दिक्कत परेशानी हो मुझे ईमेल ड्रॉप कर देना swati.yadav@adda247.com। सो बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका वीडियो देखने के लिए और मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर और प्रिपरेशन को जारी रखिए।